Hello my dear students, welcome to Taran Sir Classes. आपके लिए लेकर आया हूँ क्लास टेंथ की बुक FIRST FLIGHT से chapter number 3 The BLACK AEROPLANE के कुछ बड़े इंपॉर्टेंट MCQS और साथ में शॉर्ट लॉन्ग इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी। और आप मुझे मेरी इंस्टाग्राम आईडी पर भी फॉलो कर सकते हैं। और मैंने इसी से पहले इसी चैप्टर की आपको NCERT की कंप्लीट एक्सप्लेनेशन की वीडियो दी है। अगर आप उस वीडियो को नहीं देख पाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिलेगा। और साथ में आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट को भी विजिट कर सकते हैं, वहाँ पर आपको एसएसटी की वीडियोस भी मिल जाएंगी। तो यहाँ पर देखते हैं फर्स्ट जो एक्सट्रैक्ट है यहाँ पर जो गिवन है उसके बेसिस पर क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं आपसे, क्योंकि इस बार थोड़ा सा डिफरेंट क्राइटेरिया होने वाला है। तो जैसे एक्सट्रैक्ट अगर आपका आता है कि inside the clouds everything was suddenly black, it was impossible to see anything inside outside the plane, the old aeroplane jumped and twisted in the air. I looked at the compass, it I could not believe my eyes because compass जो है वो काम करना बंद कर गई थी, घूमे जा रही थी। साथ में ये कह सकते हैं it was dead and it could not, it would not work. The other instruments जो हैं वो भी एकदम से डेड हो गए थे। आई ट्राइड द रेडियो, लेकिन वो भी पॉसिबल नहीं था। तो यहाँ पर ये एक्सट्रैक्ट अगर आपको गिवन है और इसके बेसिस पर फर्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है, what was causing the plane to jump and twist in the air. ऐसे क्या रीजन था जिसकी वजह से जो प्लेन है वो हवा में ट्विस्ट कर रहा था, जंप कर रहा था। तो ऑप्शन आपके सामने है air pressure, wind currents, black stormy clouds या फिर लास्ट ऑप्शन है आपका डेड इंजन। तो यहाँ राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो बाकी तो हम देखते हैं स्टोरी में कहीं पर भी कोई एयर प्रेशर की बात नहीं हुई है, विंड करंट्स की बात नहीं है, बट ब्लैक स्टॉर्मी क्लाउड्स की बात हुई है। तो ऑप्शन यहाँ पर सी राइट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 के लिए। Why was the compass turning round and round? इसका मतलब क्या है कि कंपास जो है वो राउंड एंड राउंड टर्न करे जा रही थी because it was dead, because it, it couldn't find any signal, because the plane was out of control और because there was a storm. तो यहाँ राइट आंसर क्या होगा? तो यस ऑफ कोर्स हम कहेंगे उसका सबसे बड़ा रीजन था बिकॉज ये काम करना बंद कर गई थी, it was dead. Option E correct answer है। आप चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 के लिए। The narrator could not see anything outside the aeroplane. Narrator जो है एरोप्लेन से बाहर कुछ भी नहीं देख पा रहा था बिकॉज, उसका रीजन बताइए। It was too bright to look outside, क्योंकि बाहर बहुत चमक थी, और he was too high in the cloud to see anything clearly, या फिर वो बादलों में बहुत ऊपर था, और everything was black inside the storm clouds, या ये कहें स्टॉर्म क्लाउड्स के अंदर सब कुछ बिल्कुल ब्लैक नजर आ रहा था, और there was too much lightning, या फिर बहुत ज़्यादा लाइटनिंग हो रही थी। तो हम कहेंगे यहाँ पर जो सबसे जो क्लोज इनफैक्ट राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, क्योंकि everything was black inside the storm clouds, तो इसलिए उसको बाहर कुछ नजर नहीं आ रहा था। तो ऑप्शन सी यहाँ राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 4 है choose an option that is a synonym of the word dead. अब सिनोनिम का मतलब होता है सिमिलर वर्ड, अगर मीनिंग में, तो डेड के सिमिलर वर्ड क्या हो सकता है? तो ऑप्शन है यहाँ पर बैरन, ब्रोकन डाउन, डेजर्टेड या नॉट यूजफुल। तो यहाँ हम कहेंगे जो राइट आंसर है वो क्या है? यस ऑफ कोर्स हम कहेंगे राइट आंसर है broken down. Option B is the right answer. ये सिनोनिम है, सिनोनिम होता है सिमिलर वर्ड।
क्वेश्चन फाइव देखिए, over which country was the pilot flying at this moment. इस टाइम जो है किस कंट्री के ऊपर से वो, अ, निकल रहा था। तो ऑप्शन आपके सामने है जर्मनी, फ्रांस, स्पेन या फिर यूनाइटेड किंगडम। तो इट्स वेरी क्लियर, वो एक्चुअल में फ्रांस से चला हुआ था। जब वो कहता है कि 150 किलोमीटर फ्रांस पीछे रह गया और मैं आगे इंग्लैंड की तरफ जा रहा हूँ, तो फ्रांस से निकला हुआ था और इसमें वो फ्रांस के ऊपर था। अब चलते हैं एक्सट्रैक्ट टू की तरफ। She looked at me very strangely. तो यहाँ पर एक आपको ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि शी किसके लिए यूज हुआ है। उसने मेरी तरफ बड़ी हैरानी से देखा है एंड देन लाफ्ट, और हंसती है। Another aeroplane up there in the storm, no other aeroplanes were flying tonight. Your was the only one I could see on the radar. Actual में वो जो कंट्रोल रूम में बैठी हुई लेडी है वो उसको बोल रही है कि देखो यहाँ पर कोई और प्लेन तो नहीं था, सिर्फ तुम्हारे वाला ही था और वही उड़ रहा था, इसके अलावा कोई और प्लेन तो नहीं था। इसलिए वो थोड़ा सा कंफ्यूज था और वहाँ गया था पूछने के लिए कि दूसरा एरोप्लेन कौन सा था। तो यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन है, choose the answer that list the statement made by the lady. तो वो आंसर चूज कीजिए जो, अ, उस स्टेटमेंट की तरफ इशारा करता है जो उस लेडी ने की थी, स्टेटमेंट दिया, बयान दी, स्टेटमेंट दिया था, बयान दिया था। क्या बोला था उसने? Yours was the last one I could see on the radar, or yours was the one I could see on the radar, or yours was the first one I could see on the radar, or yours was the only one I could see on the radar. तो एक्चुअल में यहाँ पर हम कहेंगे राइट आंसर ऑफ कोर्स यही है कि yours was the only one, first one वगैरह नहीं है, वन भी नहीं है, द लास्ट वन भी नहीं है, ओनली वन है। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है कि ये वो स्टेटमेंट थी जो उस लेडी ने बोली थी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू के लिए। When the lady says another aeroplane up in the storm, she meant. अब ये किस तरफ इशारा करते हैं जो उसने ये, अ, टोन यहाँ पर यूज किया है कि एक और एरोप्लेन वो भी इस तूफान में, तो उसका क्या मतलब था? The weather was too risky for planes to fly, कि वेदर बहुत रिस्की था किसी भी फ्लाई, प्लेन के लिए उड़ने के लिए, और the planes were too risky to fly, और या फिर कहें it was too late at night to fly, और no other plane was allowed to fly. But हम कहेंगे right answer yes of course option A है, जो वेदर है वो बहुत रिस्की था किसी भी प्लेन के उड़ने के लिए। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। आप चलते हैं क्वेश्चन थ्री के लिए। The statement that is true about the flight was, वो स्टेटमेंट जो फ्लाइट के बारे में ट्रू थी वो क्या है? The pilot was a mysterious ghost, the plane had no compass, radio और any more fuel, the lady was a strange creature, the pilot was a strange black man. तो यहाँ पर हम कहेंगे स्टेटमेंट वो क्या हो सकती है उस फ्लाइट के बारे में? यस ऑफ कोर्स हम कह सकते हैं कि स्टेटमेंट बी उसके बारे में हो सकती है, the plane had no compass, radio और एनी मोर फ्यूल। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है उस फ्लाइट के बारे में। आप चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के लिए। The other pilot in the sky was strange because, जो दूसरा पायलट है वो स्ट्रेंज किस लिए था? He flew in the storm, he had no fuel in the tanks, he flew in the strange black aeroplane, और he flew in a stormy night without lights. तो यहाँ पर जो सबसे क्लोज आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कि वो एक तूफानी रात में उड़ा, वो भी बिना लाइट के, तो इसलिए जो है थोड़ा सा वो स्ट्रेंज था। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के लिए। The phrase flying in the storm is used here. Flying in the storm phrase को यूज किया गया यहाँ पर। Which of the following expressions is incorrect with regard to the word flying? Debris, storm, birds और मशीन्स। तो क्या होना चाहिए फ्लाइंग इन द स्टॉर्म? तो हम कहेंगे यहाँ पर जो ऑफ कोर्स वो बात है, जो वर्ड एग्जैक्ट आना चाहिए वो है, वो स्टॉर्म के लिए ही यूज करेंगे हम कि which of the following expressions is incorrect with regard to the word flying. अगर हम कहें कि यहाँ पर कौन सा वर्ड ऐसे है जो फ्लाइंग के रिगार्ड में बिल्कुल मैच नहीं होता, तो वो कौन सा हो सकता है? स्टॉर्म की बात करेंगे। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के लिए। इनफैक्ट ये कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन हैं। इट वॉज, ये सारे के सारे क्वेश्चन जो है एनसीईआरटी बेस्ड हैं। It was a dash night, तो ऑप्शन आपके सामने है cloudy, starry, stormy, calm. Yes of course it was a starry night, कि बिल्कुल वेदर क्लियर था, कोई डरने की जरूरत नहीं थी। क्वेश्चन टू देखिए, the writer was flying his OLDDACOTARUNWAY over. वो कहाँ से अपना प्लेन उड़ा रहा था, किस शहर के ऊपर से? तो ये आई थिंक सो आपको क्लियर हो गया। यस ऑफ कोर्स फ्रांस है यहाँ राइट आंसर। और ये भी नोट करने वाली बात है कि जो नरेटर का होम है वो इंग्लैंड में था, और साथ में ये भी बताया गया कि as he looked past the nose of his aeroplane, तो उसको लाइट्स नजर आती है big city in front of me, उसके जो सामने जो है शहर की लाइट्स नजर आती है। इट मीन्स उस टाइम तक सब कुछ ठीक लग रहा था उसे। Why did the narrator want to go to England? England वो किस लिए जाना चाहता था? तो यहाँ ऑप्शन आपके सामने गिवन है, तो राइट आंसर क्या होगा? हम कहेंगे येस ऑफ कोर्स यहाँ जो राइट आंसर है वो है option yes, option C, because he wanted to spend his holidays with his family, क्योंकि उसको अपने परिवार के साथ कुछ समय बिताना था, छुट्टियों का वक्त। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, what was the time in the watch? उस टाइम टाइम क्या हुआ था वॉच में? तो यहाँ पर हम कहेंगे जो वक्त था वो था सुबह, यानी रात का भी कह सकते हैं, सुबह का भी कह सकते हैं, one thirty A M. Option C यहाँ पर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, why did he talk to the Paris control room? उसने पेरिस कंट्रोल वालों से बात किस लिए की थी? हिज ड्यूटी टू कॉल, या फिर कहें बाय मिस्टेक एक उससे कॉल हो गई थी, और to know about his direction, और he was left with less fuel, और उसके पास फ्यूल कम रह गया था इसलिए। लेकिन यहाँ ऐसा कुछ नहीं है। उसने जो पेरिस कंट्रोल में बात की थी वो सिर्फ ये जानने के लिए कि वो किस डायरेक्शन में जा रहा है, क्योंकि उसको इंग्लैंड जाना था। तो फिर उसको क्या रिप्लाई मिला था वो भी आपको पता होगा। यस, ट्वेल्व डिग्री उसको बोला गया था कि तुम इस, इस डायरेक्शन में मुड़ जाओ, और ऐसे ही किया गया था। इनफैक्ट नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है, इसलिए थोड़ा सा आपको देखना होगा कि what instruction did he get from the Paris control room. तो यहाँ राइट आंसर क्या होगा? Yes of course to turn twelve degrees, लेकिन किस डायरेक्शन में?
यस, वेस्ट में हम कहेंगे। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन के लिए। How far France left behind, France जो है कितना पीछे रह गया था? तो ये भी आई थिंक सो बहुत सिंपल आंसर है, आपको पता लग चुका होगा। येस ऑफ कोर्स 150 किलोमीटर पीछे रह चुका था फ्रांस और वो कंफ्यूजन में था कि क्या करे, वापस आए या आगे बढ़े। क्वेश्चन एट देखिए, why did he direct his old Dakota straight into the clouds? क्या रीजन है कि वो क्लाउड्स की तरफ ही बढ़ चलता है? तो क्या रीजन है? So he was left with, एक तो फ्यूल कम था और उसके पास अब पॉसिबिलिटी नहीं थी कि वो अप करे थोड़ा प्लेन को या किसी साइड डायरेक्शन से होके निकल जाए क्लाउड से बचते हुए। तो आई थिंक सो यहाँ मुझे लगता है कि, अ, जो राइट आंसर है वो दोनों ही ऑप्शन आ जाएंगे उसमें, both A and B, because वो दोनों ही सिचुएशन बिल्कुल एक रीज़न था उसका जिसकी वजह से उसको रिस्क उठाना पड़ा। अब चलते हैं क्वेश्चन नाइन के लिए। Which instrument had stopped working, इनमें से कौन सा इंस्ट्रूमेंट जो है काम करना बंद कर गया था, यानी कंपास, रेडियो या अदर इंस्ट्रूमेंट्स या फिर कहें ऑल ऑफ दीज। तो ऑफ कोर्स यहाँ पर कोई कोई डाउट नहीं है कि ऑल ऑफ दीज ही आ जाएगा, क्योंकि कंपास भी काम नहीं कर रहा था, रेडियो भी काम नहीं कर रहा था और इनफैक्ट जो दूसरे जो इंस्ट्रूमेंट है वो भी काम नहीं कर रहे थे। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, how did the pilot of the black aeroplane indicate the narrator to follow him? उसने कैसे इंडिकेट किया अभी मुझे फॉलो करो? उसने अपनी लाइट्स को ब्लिंक करा, अपनी आईज को ब्लिंक किया और he wave to the narrator to follow him और उसको एक सीक्रेट मैसेज दिया। तो यहाँ पर हम कहेंगे right answer option yes C है, he wave to the narrator to follow him. अब चलते हैं क्वेश्चन इलेवन के लिए। For how long did the narrator follow the black aeroplane, कितने वक्त के लिए उसने उसे फॉलो किया? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो क्या होगा? येस ऑफ कोर्स यहाँ राइट आंसर है for thirty minutes, it means for half an hour तक ये उसको फॉलो करता रहता है और उसके बाद उसको डायरेक्शन मिल जाती है। अब चलते हैं क्वेश्चन ट्वेल्व के लिए। How much fuel was left in the narrator's plane, कितना फ्यूल रह, रह चुका था उसके प्लेन में, इवन जो सेकंड इंजन, क्योंकि उसके पास सेकंड जो टैंक था, दो ही टैंक थे, तो दूसरा टैंक भी जब उसने यूज़ किया तो इतना उड़ने के बाद उसके सिर्फ जो फ्यूल बचा था वो था yes of course five to ten minutes का। ऑप्शन सी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, where did the narrator land his old Dakota plane, उसने उसको कहाँ पर लैंड किया? तो ऑप्शन आपके सामने है near the French airbase, near the English airbase, near the control tower और नियर द सी बीच। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो क्या है? Yes of course near the control tower है, वहां पर उसने उसे लैंड किया। क्वेश्चन फोर्टीन देखिए, why did he want to meet the pilot of the black aeroplane, वो उसे क्यों मिलना चाहता था? तो यहाँ पर जो सिंपल आंसर है वही राइट होगा, येस ऑफ कोर्स, क्योंकि वो उसको थैंक यू बोलना चाहता था इसलिए वो उससे मिलना चाहता था। यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन के लिए। What was the name of the narrator's plane, narrator के प्लेन का नाम बताइए क्या था?
तो I think so Dakota D S zero double eight और Dakota S D zero double eight या Dakota D R zero double eight और डकोटा डी एस जीरो एटी। तो right answer yes of course option A है, Dakota D S zero double eight उसके प्लेन का नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was the narrator expecting to have in England in the morning? वो मॉर्निंग में उसको किस चीज़ की उम्मीद थी उसे मिलेगा? English wine, a big English breakfast, a small but tasty breakfast, a complete French breakfast. लेकिन यहाँ राइट आंसर है a big English breakfast, option B right answer है। आप चलते हैं क्वेश्चन 17 के लिए। The moon was coming up in the, moon जो है किस डायरेक्शन में आ रहा था? तो यहाँ राइट आंसर है उसके पीछे था नरेटर के, लेकिन डायरेक्शन क्या है? ईस्ट डायरेक्शन में। क्वेश्चन नंबर 18 देखिए, uh, which was the first thing that the narrator do after receiving a reply from the Paris control room? Paris control room से रिप्लाई मिलने के बाद उसने सबसे पहला काम क्या किया था? तो यहाँ पर सारे के सारे ऑप्शन सिमिलर लगते हैं, जैसे switch over to his second and last fuel tank, या फिर उसने उस प्लेन को अपने 12 डिग्रीज वेस्ट की तरफ इंग्लैंड की तरफ मोड़ दिया, या check the map and the compass, या क्लीन हिज फेस। तो right answer yes of course option C है, उसने सबसे पहले चेक किया अपना मैप और कंपास को। और अब चलते हैं क्वेश्चन 19 के लिए। The storm clouds looked huge and stormy and looked like dash mountains. किस तरह के माउंटेन्स लगते थे वो? बिग, ब्लैक, ग्रे या डेंजरस? तो यहाँ राइट आंसर है वो लगते थे ब्लैक माउंटेन्स की तरह, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 20 देखिए, after getting into the storm the old aeroplane, old aeroplane के साथ क्या हुआ? लोस्ट इट्स कंट्रोल और jumped and twisted in the air, was left with no fuel, was controlled by the narrator. But यहाँ पर right answer yes of course option B है, ये जंप किया, ट्विस्ट किया हवा में, इम्बैलेंस सा हो चुका था। अब चलते हैं कुछ शॉर्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को लेकर और लॉन्ग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी हैं यहाँ पर। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, uh, why was the pilot of Dakota frightened once again while following the other plane? दूसरे प्लेन को फॉलो करते हुए डर क्यों जाता है? So after the pilot of the black aeroplane waved at him indicating that he should follow him, the pilot of the Dakota did exactly so. But after following the other plane half an hour, he found that there was fuel, और वो कितना फ्यूल था? सिर्फ और सिर्फ ओनली 5 टू 10 मिनट्स का। तो इसलिए वो फिर से डर जाता है। चाहे उसको एक बार तो लगा कि मेरा रास्ता जो है वो क्लियर हो चुका है, क्लाउड से बाहर आ गया हूँ, लेकिन दूसरी प्रॉब्लम थी उसका जो फ्यूल है वो बहुत कम था। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 के लिए। Uh, what did the pilot do after he was guided by the Paris control room to turn 12 degrees west? उस, जब उसको बोला गया कि तुम, uh, 12 डिग्री वेस्ट की तरफ टर्न कर जाओ, तो उसने, uh, क्या किया? So after being guided by the Paris control room, the pilot checked his map and the compass, और फिर उसने स्विच his second और जो लास्ट फ्यूल टैंक है वो ऑन कर लिया, और फिर अपने प्लेन को 12 डिग्री वेस्ट की तरफ इंग्लैंड की तरफ उसने मोड़ दिया था।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, why does the pilot say it was an easy flight? तो देखिए स्टार्टिंग में तो उसको कुछ प्रॉब्लम हुई नहीं, ऐसा लग रहा था जैसे आसमान में सितारे निकले हुए हैं, चाँद निकला हुआ है, सब कुछ बिल्कुल बढ़िया चल रहा था। However it did not really turn out to be so. About 150 kilometres of Paris, Paris से इतना दूर जाने के बाद ही एनकाउंटर्ड ह्यूज स्टॉर्म क्लाउड्स, उसको बड़े बड़े जो है तूफान वाले बादल नजर आते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 के लिए। Why did the pilot follow the black aeroplane like an obedient child? क्या रीजन था कि उसने एक ओबीडियंट चाइल्ड की तरह फॉलो किया? क्योंकि देखिए उसको सबसे बड़ी बात क्या है कि वो अपना रास्ता भटक चुका था तूफान में, and follow the black aeroplane like an obedient child, क्योंकि this was the only chance for survival, उसके बचने का एक ही ये तरीका था। He was happy to go behind this strange aeroplane since it was guiding him out of the storm safely, जो उसको स्टॉर्म से सेफली निकालने का रास्ता बता रहा था, तो उसे लगा कि चलो ठीक है इसी को फॉलो कर लेता हूँ। अब चलते हैं क्वेश्चन 5 के लिए। When did the pilot of Dakota see the runway? जब उसने, uh, पहले तो बताइए कब देखा। So what were his feelings on seeing it? So minutes before, यानी कुछ ही मिनट्स बिफोर लैंडिंग जो है the narrator notice that he was running out of fuel. उसने नोट किया कि अरे उसका तो फ्यूल खत्म होने वाला है। बट सडनली केम आउट, वो आ जाता है कहाँ से, क्लाउड में से बाहर आ जाता है, and saw two straight lines of lights in front of him, so which was the runway of the airport, and he was, uh, relieved to be safe, and he at once turned to look at the pilot of the other plane to thank him. तो वो उसके मन में कुछ फीलिंग थी कि उस पायलट को कम से कम थैंक करूँ, लेकिन वो उसे मिल भी नहीं पाया क्योंकि वहाँ पर कोई पायलट था ही नहीं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर, uh, 1 के लिए, जो कि लॉन्ग क्वेश्चन है। So I ought to go back to Paris, so I thought, कहते मुझे लगा कि मुझे वापस चलना चाहिए पेरिस में, मैं घर भी जाना चाहता था, I wanted the breakfast, I will take the risk. अब ये थॉट उसके मन में चल रही है, घर जाऊँ या पेरिस की तरफ वापस जाऊँ, क्योंकि आगे बहुत बड़े क्लाउड्स हैं। लेकिन अब आपको ये बताना है उसकी नैरेटर का एक्सपीरियंस कहाँ रहा, कैसा रहा जब उसने इस डेंजरस जो सिचुएशन से अपने आप को निकाला। तो यहाँ देखिए जो नैरेटर है, he thinks of going back to Paris when he encounters threatening mountain like storm clouds. जब उसे बहुत बड़े पहाड़ जैसे बादल नजर आते हैं तो डर जाता है। उसका रीज़न भी क्या था कि उसे वापस जाने का उसने इसलिए सोचा बिकॉज जो विजिबिलिटी है वो बहुत कम थी और flying through the clouds was full of risk. The possibility of going round them to prevent passing through had also to be ruled, uh, out since the plane did not have sufficient fuel to do so. उसका रीज़न था कि दूसरा फ्यूल भी बहुत कम था। The other option that he crossed his mind was of going back to Paris, कि पेरिस जाऊँ, uh, which was barely 150 kilometer. और उसे लगा कि चलो ऐसे करता हूँ कि, uh, पीछे की तरफ निकल जाऊँ, ज़्यादा बेटर है और 150 किलोमीटर दूर है, ज़्यादा पीछे नहीं है। बट उसने ये चॉइस को भी रिजेक्ट, रिजेक्ट कर दिया। उसका रीज़न क्या था? Since, uh, he was keen on to be with the members of his family, वो अपने परिवार के साथ टाइम स्पेंड करना चाहता था जल्दी से जल्दी पहुंच के, और उसको अपना जो टेस्टी इंग्लिश फूड है उसकी भी याद आ रही थी, तो इसलिए उसे लगा कि मैं ये वाला रिस्क उठा, उठा लेता हूँ।
यानी impelled by his desire to be home coupled with misjudgement about the enormity of the situation. अब उसको डिज़ायर तो थे कि घर पहुंचूँ, लेकिन वो थोड़ी सी मिसजजमेंट थी, वो सिचुएशन की सीरियसनेस नहीं देख पाया कि कितनी भयानक सिचुएशन थी। He decides to take the plunge. Plunge होता है to dive and fly through the storm clouds. कहते चलो देखा जाएगा जैसे भी होता है, इसी क्लाउड में से निकलता हूँ। तो ये कुछ शॉर्ट इंपॉर्टेंट और लॉन्ग क्वेश्चन थे और साथ में MCQ. I hope so this video will be helpful to you. लेकिन इतना जरूर कहूँगा, वीडियो को लाइक जरूर कीजिए अगर आप देखते हैं और आपको अच्छी लगती है तो। ये नहीं कहूँगा अगर अच्छी नहीं लगे तो मत कीजिए। इनफैक्ट ये आपका नहीं अच्छा लगता तो मत कीजिए चाहे, लेकिन अच्छी लगे तो ज़रूर कीजिए। और साथ में डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर देखिए। Thank you very much and have very nice day.